नमस्कार दोस्तों, सिविल वर्क Surendra Kumar में आपका स्वागत है, जो कि पहले T.M WORK S KUMAR था, अब नाम चेंज हो चुका है। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक पर, जो कि कुछ दिन पहले हमने स्टोरी टैब में एक वीडियो पोस्ट किया था जो बारह गुने तीस का house Plan था, उसी वीडियो को मैं दोबारा से लेके आया हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इसका जो चौड़ाई है वो बारह गुने तीस का है। तो इसके सारे चीज़ जो है मैं आपको बताऊंगा, वाल, रूम, किचन, बाथरूम, जितने भी चीज़ें हैं, विंडो, खिड़की, गेट, सभी के मैं साइज बताऊंगा, अच्छी तरह से आपको समझाऊंगा। आशा करूंगा कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। और चलते हैं हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि फ्रंट में जो है आगे से रोड है दस फीट का, उसके बाद यहाँ से यहाँ तीस फीट ज़मीन है और यहाँ से ऐसे बारह फीट ज़मीन है। और बारह गुने तीस में हमको प्लॉट एरिया में इस मकान को हमने बनाया है, क्योंकि जगह बहुत कम है दोस्तों, आप देख सकते हैं बारह गुने तीस में बनाना है इसको। तो चलते हैं। तो यहाँ से हमने सबसे पहले कि दो फीट छोड़ दिया है, बारह गुने दो का एरिया सबसे पहले हमने फ्रंट में छोड़ दिया है। और यही जो फ्रंट में एरिया जो हमने बारह गुने दो छोड़ा है, तो सेकेंड फ्लोर पर जाके दो फीट का chhajja निकल जाएगा। तो हमने दो फीट का एरिया छोड़ दिया है आगे बारह गुने दो का। यहाँ से चलते हैं, एंटर करते हैं। तो इसमें जो दोस्तों है कि ये जो है ये सीढ़ी के लिए स्पेस दिया हुआ है, सीढ़ी और अंदर जाने के लिए। यह सीढ़ी रहेगा फर्स्ट लेयर और सेकेंड लेयर, और इसके नीचे से आप जा सकते हैं, इसके नीचे आप गाड़ी पार्क कर सकते हैं। ये सारा मैं आपको calculation भी बताऊंगा। उसके बाद एक छोटा सा हमने हॉल दे रखा है यहाँ पर, और इधर साइड में हमने किचन दे रखा है, और उसके बाद हमने इसमें एक बेडरूम दे रखा है, और यहाँ पर हमने एक बाथरूम दे रखा है, जिसका गेट इधर से है। अगर आप चाहें तो इसका गेट इधर से भी रख सकते हैं। ये किसी आप दोनों में से किसी तरफ भी गेट रख सकते हैं, आप अपने हिसाब से अगर गेट इधर रखना चाहें तो रख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर इधर आप गेट रखते हैं तो इधर का जो जगह है वो आपके पास, इधर का जो जगह है वो आपके पास ओपन पूरा रहेगा, तो आप यहाँ फ्रिज या कोने पर जो है बेसिन लगा सकते हैं। तो चलते हैं अब इसकी साइज़ की बात करते हैं और इसमें क्या क्या है सारे चीज़ मैंने बता दिया। और साइज़ की बात करते हैं तो सबसे पहले हमने पाँच इंची का वाल दिया है, आप किनारे में देख सकते हैं पाँच इंची का साइड से वाल है, आगे से ये दस इंची का वाल है और किनारे से ये पाँच इंची का वाल है। उसके बाद जो इसमें कॉलम है वो कॉलम हमने दस पीस दे रखे हैं, देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और यहाँ सीढ़ी स्टार्टिंग पॉइंट पर नौ और एक दस, मतलब इसमें कॉलम जो है वो दस हैं, साइड का जो chunai है वो साढ़े चार इंच है और फ्रंट का जो chunai है ये वाला वो नौ इंच है। अब इसका बात करते हैं साइज की दोस्तों कि इसका साइज क्या है। तो इसकी साइज की बात करें तो बेडरूम जो है वो दस गुने ग्यारह फीट का है। दस फीट गुने ग्यारह फीट का जो है आपका बेडरूम है। उसके बाद हॉल की बात करें तो हॉल जो है वो सात गुने साढ़े छः फीट का हॉल है ये। सात फीट गुने साढ़े छः फीट छः फीट, सात गुने साढ़े छः फीट का आपका ये हॉल है। यहाँ से इतना दूर में ये जो है एरिया और बाकी ये किचन का है। तो किचन का एरिया कितना है? तो किचन का एरिया जो है सात गुने पाँच है। यहाँ से और यहाँ तक ये सात गुने पाँच का एरिया किचन है, ठीक है। और उसके बाद जो ये एरिया बचता है किचन के साइड में जो एरिया बचा हुआ है, ये एरिया जो है वो चार गुने पाँच का है, जिसका आप यूज यहाँ पर फ्रिज या कोने पर बेसिन लगा सकते हैं अगर इस गेट को इधर से आप कर देते हैं तो। ये है आपका बाथरूम। बाथरूम की साइज की बात करें तो बाथरूम का जो साइज है वो छः गुने पाँच का बाथरूम है। और stairs एरिया जो है हमारे पास यहाँ से और यहाँ तक वो दस फीट है। दस गुने छः फीट का हमारे पास सीढ़ी का एरिया जो हमने है दस गुने छः फीट का लिया है। लेकिन सीढ़ी को जो बनाया गया है दोस्तों, टोटल एरिया जो सीढ़ी का है वो बारह गुने छः में बनाया गया है। यहाँ से यहाँ तक दस फीट और दो फीट हमने chhajja जो आगा आगे निकाल दिया, तो यही जो है इसका जो मिड लैंडिंग चौताल हो जाएगा। तो ये हमारे बारह गुने जो है छः में सीढ़ी को बनाया गया है। फ्रंट एरिया दो गुने बारह मैंने बताया आपको। अच्छा, मेन गेट की बात करें, मेन गेट की बात करें तो मेन गेट का जो साइज है वो छः गुने सात है। छः ऐसे चौड़ाई है और सात उसका ऊंचाई है। बाथ डोर की बात करें तो बाथ डोर जो है वो ढाई गुने सात का है। रूम डोर की बात करें तो तीन गुने सात का है। बाथ विंडो की बात करें तो ये ढाई गुने तीन का है। और रूम विंडो की बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने विंडो दे रखा है। रूम विंडो की बात करें तो ढाई गुने चार का विंडो है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सीढ़ी का calculation की बात करें तो सीढ़ी के लिए जो हमने बताया था कि आपको यहाँ से यहाँ से और यहाँ तक जो है वो दस फीट है और यहाँ तक बारह फीट है, यानी कि हमने इसको बारह फीट में बारह गुने छः में सीढ़ी को बनाया है। तो यहाँ से हमने तीन फीट माइनस कर लिया, यानी कि यहाँ से तीन फीट माइनस किया तो हमारे पास बचता है नौ फीट। नौ फीट यानी बारहवा अठहत्तर, एक सौ आठ इंच, यानी कि ग्यारह स्टेप हम देते हैं तो ग्यारह स्टेप और बारह राइजर। तो बारह राइजर को आप जो इसका हाइट होगा वो सात फीट यानी चौरासी इंच होगा, इसलिए कि यहाँ मेन डोर के पास से इस सीढ़ी को बनाया जा रहा है। तो ये चौरासी इंच हो गया। चौरासी को अगर बारह में भाग देते हैं तो ये आपका आ जाएगा तो ये आपका सात इंची का राइजर आ जाएगा इस सीढ़ी में, फर्स्ट लैंडिंग में, और दस इंची के करीब जो है आपका स्टेप आ जाएगा। तो दस गुने सात इंच का जो है आपका इसमें सीढ़ी दस बाई सात का सीढ़ी चढ़ेगा और जो बीट्स रहेगा वो यहाँ से यहाँ छः फीट यानी बारह छक बहत्तर बहत्तर इंची में हमने जो है पैंतीस पैंतीस इंच का जो है पैंतीस इंच उसका बीट्थ है, दो इंच का हमने साइड बीच में जो है वो गैप दे रखा है। तो तो फर्स्ट लैंडिंग का जो stairs है उसका जो साइज का स्टेप का साइज है वो दस इंच है और राइजर का साइज जो है वो सात इंच है। उसके बाद सेकेंड लैंडिंग में चलते हैं। तो सेकेंड लैंडिंग में यहाँ से हमने तीन फीट छोड़ दिया, यहाँ से यहाँ तीन फीट। उसके बाद हम लोग लिए हैं एरिया जो है वो सात फीट यानी चौरासी इंची। सेकेंड लैंडिंग में जो है हमने सात स्टेप लिए हैं और आठ राइजर लिए हैं। तो यहाँ से हम यहाँ दस सत्तर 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 इंची यानी बरछक बहत्तर, यहाँ से हम छः फीट इधर ले लेते हैं, छः फीट यहाँ आएगा, यहाँ ले लेते हैं। तो यहाँ से यहाँ सात स्टेप और आठ राइजर, तो दस दस इंची का हमने जो है इसका स्टेप दिया है। और यहाँ से इसका जो हाइट है वो सात, इसको मकान को जो बनाया गया है वो ग्यारह फीट के हाइट में बनाया है, यानी एक सौ बत्तीस इंची। तो सात फीट तो हमने ले लिया और उसके बाद सेकेंड लैंडिंग में हमारे पास जो हाइट बचा वो चार फीट बचा। तो हमने स्टेप जो चढ़ाया है वो दस इंची का, तो सेकेंड लैंडिंग में जो स्टेप है वो दस इंची का है सात पीस, और राइजर जो है वो छः इंची का है आठ पीस। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से house Plan था, बिल्कुल ही स्मॉल house Plan था बारह गुने तीस में। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए हमारे वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को दबाकर ऑल पे सेलेक्ट करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।